नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। इस वक्त की बड़ी खबर सीधा Varanasi से आपको बता रहे हैं। Gyanvapi Masjid का आज का सर्वे पूरा कर लिया गया है। सुबह 8 बजे से लेकर 12 बजे तक ये सर्वे चला है। दोनों पक्ष के लोग मौजूद थे और सबसे बड़ा ये दावा किया जा रहा है कि कल्पना से बहुत कुछ ज्यादा है, यानी कि ये कयास लगाया जा रहा है कि अब सच सामने आएगा। हिंदू संगठनों में काफी ज्यादा उत्साह देखने को मिल रहा है। बता दें आपको, तहखाने के 4 कमरे आज खोले गए हैं। साथ ही आज पश्चिमी दीवार का भी सर्वे किया गया, पूरी videography हुई है। और इसी बड़ी अपडेट पे मेरे साथ Capital TV के editor in chief doctor Manish ji news room से मौजूद है। आज का सर्वे पूरा हो गया, आज के सर्वे में क्या कुछ सामने आया?
देखिए, आज जो सर्वे की टीम गई, कोर्ट कमिश्नर के साथ साथ सभी पक्ष के लोग, 40 की संख्या में लोग Gyanvapi masjid के अंदर गए, चप्पे चप्पे की फोटोग्राफी हुई और जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो उसके मुताबिक अभी सिर्फ 40% काम पूरा हुआ है। 40% में जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जिसके लिए पूरा एक केस जो बना है कि ये श्रृंगार गौरी वहाँ पे है, उसी अवस्था में है जिसका ये लोग पिटिशन में जिक्र किए हैं। तो कल्पना से भी, जैसा कि आपने बताया, कल्पना से भी ज़्यादा सबूत वहाँ पे मिला है। मैं आऊँगा डिटेलिंग पूरे केस को लेकर के। फिर 4 तहखाने के ताले को खोले गए। अब कुछ चीज़ें कोर्ट में रिपोर्ट्स में देनी है। ताला खोला गया या ताला तोड़ा गया? कोर्ट ने कहा था कि ताला खोलो और अगर नहीं खुलता है तो ताला तोड़ो। अब ये जब रिपोर्ट आएगी तब मालूम चलेगा कि ताला को तोड़ा गया या खोला गया। लेकिन जो रिपोर्ट्स बताया जा रहा है कि कुल मिलाकर के 8 के आसपास तहखाने हैं, जिसमें से 4 को खोला गया है आज, और कल फिर 8 से 12 बजे के बीच फिर से वहां पे सर्वे होगा। चप्पे चप्पे की फोटोग्राफी, videography सारी चीज़ें की जाएंगी, तब जाकर के सर्वे का पूरा काम कल खत्म होगा या फिर परसों तक चलेगा, ये कल डिसाइड होगा। लेकिन जैसे ही ये लोग बाहर आए, जो चेहरे पे जो कॉन्फिडेंस नजर आया, जिस हिसाब से पहले तो मीडिया वालों ने पूछा कि भाई अंदर क्या मिला क्या मिला, तो थोड़ी देर तक ये लोग अपनी गरिमा और अपने जिसको कह सकते हैं पेशेंस को वो लोग मेंटेन कर पा रहे थे। उन्होंने कहा कि देखिए अभी तो कोर्ट का मसला है, रिपोर्ट आएगा तो उजागर होगा। तो सारे लोग, तो पत्रकार तो पत्रकार होते हैं, वो बोले भाई जनरल बात पूछ रहे हैं कि पूरे परिसर का हुआ, तो उन्होंने कहा दिया हाँ पूरे परिसर का हुआ। फिर किसी ने कहा कि भाई वो कितने तहखाने में हुआ, बोला देखिए संख्या तो नहीं बता सकते लेकिन 50% में हुआ, 4 का हुआ तो उसका मतलब है 8 तहखाना जो है वहां पे ऑलरेडी है। अब गौरी शंकर के बारे में पूछा गया, गौरी श्रृंगार के, श्रृंगार गौरी के बारे में पूछा गया, तो उन्होंने कहा कि हाँ हाँ बिल्कुल है। और कल्पना से भी कहीं ज़्यादा वो अपने आप को रोक नहीं पाए और जैसे ही मीडिया के कैमरों को उन लोगों ने देखा, हिंदू पक्ष के वकीलों ने विक्ट्री साइन दिखाना शुरू कर दिया। और फिर कुछ मीडिया वाले मुस्लिम पक्ष के वकील और उनके लोगों से भी बातचीत की। उन्होंने कहा कि देखिए अब इसमें क्या कहा जाए, कोई ऐसा साक्ष्य मिला नहीं है, वैसे वीडियो तो सब कुछ बता देगा, अब इसमें कुछ बोलने के लिए है नहीं। तो ये पूरी तरीके से जो पिटिशनर थे उनकी बातें आज जो लग रहा है वो सच साबित हो रही हैं। जो लोग ये कह रहे थे कि भाई किसी मंदिर को तोड़ के वहाँ पे मस्जिद नहीं बनाया गया है या मंदिर का कोई नामो निशान नहीं है, वो इस सर्वे की वजह से झूठे साबित होंगे।
लेकिन सबसे बड़ी बात कि सबकी नज़र यही थी कि सर्वे में क्या कुछ निकलकर सामने आता है। हालांकि सत्रह तारीख को रिपोर्ट सौंपी जाएगी, लेकिन जो उत्साह और जो उमंग, या आपने जो कहा कि विक्ट्री साइन दिखाया गया, उससे कहीं ना कहीं ये माना जाए कि कुछ ना कुछ तो अंदर है ज़रूर।
देखिए, दो तीन चीजें हैं इसमें क्लैरिटी होना चाहिए। भाई ये केस है क्या, क्यों सर्वे कराया जा रहा है। दरअसल पांच महिलाएं वो गई कोर्ट ये अर्जी लगाने के लिए कि ये जो Gyanvapi masjid है इसके अंदर श्रृंगार गौरी हैं, वहाँ नंदी हैं। पहले ज़माने में वहाँ पूजा पाठ की अनुमति थी, छियासी के बाद से वहाँ पे सब कुछ बंद कर दिया गया है। ये हमारा अधिकार है क्योंकि वहाँ पे एक पौराणिक मूर्ति है, पौराणिक प्रथा से वहाँ पे पूजा पाठ होता चला आ रहा है। हमें भी पूजा पाठ करने का हक है, हमें इसके लिए अनुमति दी जाए। तो कोर्ट ने कहा कि भाई वहाँ अंदर में है क्या? बोले कि भाई सब कुछ है, पहले होता था। मुस्लिम पक्ष ने कहा कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है। तो कोर्ट ने कहा भाई सर्वे। अब बस इतनी सी बात है इस केस में, इसमें कोई बहुत बड़ा सबूत की खोजा नहीं जा रहा। जो जज साहब ने भी, जो जिन्होंने ये फैसला सुनाया कि भाई सर्वे होगा, उन्होंने भी यही कहा कि एक छोटी सी बात को राई का पहाड़ बनाया जा रहा है। ओवैसी बोल रहे हैं तो वो बोल रहे हैं, सारे लोग उसमें कूद पड़ रहे हैं। बस इतना जानना है कि वहाँ पे श्रृंगार गौरी नंदी हैं या नहीं, और अगर हैं और पहले पूजा होती थी तो अभी किस बात के लिए जो, जो महिलाएं हैं वो उनके अधिकार को रोका जा सकता है। बस इतनी सी बात है। इसमें कोई इस प्रक्रिया के जरिए कोई कोर्ट में डिसाइड नहीं होना है कि यहाँ शिवलिंग था तो यहाँ ज्योतिर्लिंग था, मंदिर को तोड़ के बनाया गया, ये सारी चीज़ें अभी नहीं है। लेकिन हाँ, इस सर्वे के बाद से जब ये तस्वीरें बाहर आएंगी तो ये मसला तो फिर गरमाएगा। फिर तो लोग बोलेंगे कि भाई ये जो मस्जिद है, ये मस्जिद के अंदर मूर्तियां क्या कर रही हैं? भाई इस्लाम में तो मूर्ति का कोई स्थान ही नहीं है। जिस मस्जिद के अंदर कोई मूर्ति लगा दो तो वो तो मस्जिद वो रही नहीं। अब इसलिए ये एक इशू से बड़ा इशू ये बन जाएगा इस, इस कोर्ट के फैसले के बाद।
लेकिन अच्छी बात है कि भारी सुरक्षा के बीच, निगरानी के बीच और दोनों पक्षों ने सहयोग भी किया, ये भी खबर सामने आ रही है, दोनों के सहयोग से सर्वे हुआ। पर ओवैसी बार बार सवाल उठा रहे हैं, उसने पहले भी कहा था कि दूसरा मस्जिद नहीं खोने देंगे, अब फिर वो बड़ा बड़ा बयान दे रहे हैं। ओवैसी क्यों बीच में कूद पड़े?
देखिए, वो उनकी राजनीति है। वो ये कह रहे हैं कि देखिए कि किस तरीके से मुसलमानों को डराया जा रहा है।
1991 के कानून का उल्लंघन हो रहा है।
तो ना, तो ये 1991 के कानून को वो इसलिए लागू करना चाह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी की सरकार ने, उस समय नरसिम्हा राव की सरकार थी, बाबरी मस्जिद का ढांचा वो जो था इलीगल, वो उसको गिरा दिया गया। तो आनन फानन मुस्लिम मतदाताओं को लुभाने के लिए एक कानून बना दिया गया। कानून ये बना दिया गया कि भाई जिसकी जो स्थिति है वही स्थिति रहेगी, अब कोई भी मस्जिद मंदिर में कन्वर्ट नहीं होगा। और ओवैसी उसी कानून के तहत ये दलील दे रहे हैं कि जो ज्ञानवापी में हो रहा है वो उस कानून का उल्लंघन है। अब सवाल ये है कि कानून तो बन गए, ठीक है, अभी तो कानून है, कानून तो पहले से नहीं चला आ रहा, 91 में बना। अगर 91 में वो कानून बन सकता है तो 2022 में वो कानून हटाया भी जा सकता है। कानून तो ऐसी प्रक्रिया है कि जो समय और काल और समय को, सिचुएशन को देख करके आप कानून में बदलाव करते हैं। 100 से ज़्यादा बदलाव हो चुके हैं हिंदुस्तान के संविधान में, तो ये भी ये हो जाएगा। पॉइंट क्या है? पॉइंट बहुत ही सिंपल है कि क्या जिस जगह को ये लोग मस्जिद बता रहे हैं वो क्या कभी मंदिर था, हाँ या नहीं? अंदर श्रृंगार गौरी मौजूद हैं, हाँ या नहीं?
लेकिन ओवैसी सर्वे पे भी सवाल उठा रहे हैं कि किस आधार पे सर्वे हो रहा है। उनका ये भी कहना है कि Gyanvapi masjid था, मस्जिद ही रहेगा। साथ ही उन्होंने एक बड़ी बात कही कि मुस्लिम दलों को भड़काने की कोशिश की जा रही है और सारे दल चुप बैठे हैं।
देखिए, मैं तो ये कह रहा हूं कि वो जज नहीं है, कोर्ट का फैसला है, सर्वे होगा तो होगा। ये ओवैसी कौन है? वो नेतागिरी करना चाहते हैं, वो नेतागिरी करें। वो अब कोर्ट के फैसले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट जाए, सुप्रीम कोर्ट में गए, क्या हुआ? सुप्रीम कोर्ट में गए, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि भाई इसको पहले हम जजमेंट को पढ़ेंगे, सारा कुछ होगा। अब उसमें 3-4 दिन हो जाएगा, 40% तो सर्वे हो ही गया, वीडियो आ ही गया, सब कुछ हो ही गया। अब इसके बाद अगर आप रोकोगे, ये वीडियो बाहर आएगा, दुनिया देखेगी और ये पूछेगी कि भाई नंदी म-, एक मस्जिद के अंदर क्या कर रहे हैं? भाई म-, नंदी तो वही होते हैं जहां शिवलिंग सामने में होता है।
तो वो मस्जिद के अंदर एक नंदी का क्या काम है, ये ओवैसी बताएंगे। ओवैसी ये बताएंगे कि भाई मस्जिद के अंदर ये जो मूर्तियां मिल रही हैं, ये कौन से बादशाह ने ऐसा, इस्लाम का कौन सा ऐसा कानून बदल दिया था कि मस्जिद के अंदर आप मूर्तियां लगाएं। इस्लाम का बेसिक टेनेट में से ये है कि वो मूर्ति पूजा को पूरी तरीके से खारिज करते हैं। जहां मूर्ति पूजा वहां इस्लाम नहीं हो सकता, जहां मूर्ति पूजा वहां मस्जिद नहीं हो सकता। जहां जो लोग मूर्ति पूजा, मूर्ति पूजा के पूजा करते हैं वहां इस्लाम का दूर दूर कोई रिश्ता नहीं हो सकता। तो वो मुख्य बात बताएं कि भाई ये जो ज्ञानवापी, हमें तो, मैं तो जो Capital TV के दर्शक है, मैं तो शुरू से ही इस बात को कह रहा हूं कि ये मुस्लिम समाज उर्दू फारसी अरबी इसी में लगा रहा और मस्जिद का नाम ज्ञानवापी रख दिया। ये तो मुझे समझ में नहीं आता है। और इस तरह का मैं बार बार कह रहा हूं कि, कि जो पुराणों में जो काशी के बारे में कहा गया है, यहाँ पे कुल मिलाकर के छह वापी हैं पूरे बनारस में, काशी में छह वापी हैं, उनमें से एक वापी जो है ये ज्ञानवापी है। तो मस्जिद तो बना दिया लेकिन नाम वो बदला नहीं, वो लगातार वो क्योंकि उसी के नाम से वो चल रहा था तो वो चल रहा है। अब सर्वे हो गया, अब इसके ऊपर राजनीति जो ओवैसी कर रहे हैं, ये ऐसी राजनीति कर रहे हैं और ये पूछ रहे हैं कि बाकी दल जो हैं वो क्यों चुप हैं। वो चुप इसलिए हैं क्योंकि अगर कोई झूठ के साथ खड़ा होगा, अफवाह के साथ खड़ा होगा, इतिहास के गलत इंटरप्रिटेशन के साथ खड़ा होगा, तो हिंदुस्तान वो बदल गया है। सोशल मीडिया का ज़माना है, ये यहाँ पे सारे लोग जो हैं पीछे पड़ जाएंगे। अब वो ज़माना कांग्रेस पार्टी का नहीं रहा 1991 का कि आप एक अनर्गल कानून भी बना दो कि भाई जो अब तक जो अत्याचार हुआ मुस्लिम शासकों के द्वारा उसको भूल जाओ और हिंदुस्तान में मीडिया उसके खिलाफ जो कोई आवाज़ ना उठाए, सारा कुछ मैनेज कर दिया। और नहीं नहीं भाईचारा में रहना है तो गंगा जमनी तहजीब, अबे गंगा जमनी तहजीब का अगर आपको नज़ारा पेश करना है, एक उदाहरण पेश करना है, तो आपको सामने आकर के कहना चाहिए कि अंदर मूर्तियां हैं, ये हमारा जगह नहीं है, औरंगजेब ने बड़ा गलत किया, तो औरंगजेब क्या इनके रिश्तेदार लगते हैं? तो ये सारी चीज़ें हैं और राजनीति होगी और राजनीति होनी भी चाहिए। इस तरह की चीज़ें जो है वो समाज में जो आने वाला जो जनरेशन है उनको मालूम होना चाहिए कि इतिहास में क्या हुआ है। जो लोग इतिहास को भूल जाते हैं वो फिर से वो समाज उसी तरह के गर्त में जाकर के फंसता है, उस दलदल में जाके फंसता है। तो इतिहास सही तरीके से लोग जाने, सही फैसला हो। और कोर्ट का बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने बड़ी ही सख्ती के साथ योगी सरकार को भी चेताया कि ये हमारा आदेश है और किसी भी कारण से यहाँ पे कोई विरोध प्रदर्शन नहीं होना चाहिए, और जो विरोध करने आए पकड़ के,
और योगी खुद Varanasi में बैठे हैं,
अब वो तो खुद बैठे हुए हैं। आप देखिए, इसलिए आज देखिए कोई कोई विरोध करने के लिए आया भी नहीं। <coughs> व्यवस्था पूरी टाइट थी। मस्जिद के 500 मीटर के रेडियस में सारी दुकानें बंद, हर जगह पुलिस, एक विरोध भी नहीं हुआ।
सारी दुकानें।
और मुस्लिम पक्ष के लोग, हिंदू पक्ष के लोग, सारे जो पिटिशनर और उनके लोग कोर्ट के कमिश्नर के सामने ये लोग मस्जिद के अंदर गए और सारी चीज़ें जो है वो उन्होंने दिखाया।
चलिए, शुक्रिया अपडेट देने के लिए। तो आज का सर्वे का काम पूरा कर लिया गया है, करीब करीब चार घंटे तक ये सर्वे चला है और कल एक बार फिर से सुबह आठ से बारह तक सर्वे का काम पूरा किया जाएगा। सत्रह तारीख तक रिपोर्ट पेश करनी है, पर बड़ी अपडेट यही मिल रही है कि कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा है कि जो उम्मीद जगी थी हिंदू पक्ष के लोगों के अंदर, और वही उम्मीद के साथ लोग ये कह रहे हैं कि कल्पना से बहुत कुछ ज्यादा मस्जिद के अंदर साक्ष्य मौजूद है। हालांकि सत्रह तारीख की रिपोर्ट में सब कुछ साफ हो जाएगा। इस बड़ी खबर पे Capital TV की नजर बनी हुई है, देखते रहिए Capital TV. कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.